Friends, welcome to the channel of A plus law academy. And आज के इस वीडियो में हम ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक अगेन नया लैंडमार्क जजमेंट जो 2024 में पास हुआ है उसके ऊपर बात करेंगे। ये जजमेंट जो है क्रुएलिटी के अपराध के ऊपर है। आईपीसी के अंदर क्रुएलिटी 498 कैपिटल ए के अंदर पनिशेबल माना गया है। और इसी के साथ साथ अब जो हमारे पास नए कानून है जो कि हमारा भारतीय न्याय संहिता 1 जुलाई 2024 से इन्फोर्स हो जाएगा, उसके अंदर सेक्शन नंबर 85 और 86 के अंदर क्रुएलिटी का जो ऑफेंस है वो रखा गया है। अब हमारे लिए महत्वपूर्ण क्या चीज है आज की इस जजमेंट में, तो सबसे पहले तो मैं आपको जजमेंट का नाम बता दूँ। नाम आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, that is ACHIN GUPTA versus STATE OF HARYANA का ये केस है। 2024 को ये जजमेंट पास हुआ है। अब इस केस में क्या हमारे लिए महत्वपूर्ण है, देखिए एक रिक्वेस्ट की गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि देखिए जो आईपीसी के अंदर क्रुएलिटी का अपराध था 498 कैपिटल ए के अंदर, उसमें बहुत बार ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग जजमेंट्स के थ्रू डायरेक्शंस दी हैं कि आप हर केस में अरेस्ट ना करें, क्रुएलिटी के फॉल्स केसेस आते हैं। फिर Arnesh Kumar versus STATE OF BIHAR का एक बहुत लैंडमार्क जजमेंट 2014 में आया, जिस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इसी चीज को रिलेट किया कि क्रुएलिटी के बहुत फॉल्स केसेस आते हैं, फ्रिवोलियस कंप्लेंट्स आती हैं और बाद में एक्विटल हो जाता है एक्यूज्ड का। तो इसका मतलब यह है कि वाइफ जो है वो अपने हस्बैंड के अगेंस्ट या इन लॉज के अगेंस्ट गलत या झूठी कंप्लेंट्स जो है, झूठे दावे जो है वो पेश कर देते हैं, जिसके कारण से हस्बैंड्स को या इन लॉज को कभी-कभी अननेसेसरली कोर्ट में ड्रैग किया जाता है। तो उसी केस को लेके, सो उसी सिचुएशन को लेके ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में बहुत खास ध्यान दिया है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपके समझने की ये है कि देखिए NCRB, national crime records bureau का ये डाटा कहता है कि 80% जो केसेस आते हैं क्रुएलिटी के वो फॉल्स और फ्रिवोलियस कंप्लेंट्स होती है, मतलब झूठे मुकदमे किए जाते हैं। और अभी 243rd लॉ कमीशन का रिपोर्ट आया है जिसमें यह कहा गया कि 20% ही सक्सेस रेट है जो क्रुएलिटी के मुकदमे फाइल होते हैं। सिर्फ इसका मतलब ये हुआ कि केवल मात्र 20% मुकदमों में ही कन्विक्शन होता है, बाकी सारे केसेस में एक्विटल होता है एक्यूज का। इसका मतलब कि हस्बैंड और इन लॉज के ऊपर झूठे मुकदमे दायर किए जाते हैं। अचिन गुप्ता की जजमेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट आज क्यों है, क्योंकि देखिए जो हमारा आईपीसी के अंदर 498 कैपिटल ए था जो क्रुएलिटी की बात करता था, उसका मिसयूज बहुत होता था। लेकिन अब क्योंकि हमारे पास 1 जुलाई 2024 से नई जज, नया क्रिमिनल लॉ आएगा, दैट इज भारतीय न्याय संहिता, तो भारतीय न्याय संहिता के अंदर क्रुएलिटी का जो अपराध है वो 85 और 86 दो प्रावधानों के अंदर रखा गया। ये दो प्रावधान कुछ और नहीं है। पहले क्या होता था कि 498 के अंदर आईपीसी में एक एक्सप्लेनेशन हुई करता, हुआ करता था, वही एक्सप्लेनेशन को लेके अब एक सेपरेट प्रोविजन का नाम दे दिया जिसको हम सेक्शन नंबर 86 भारतीय न्याय संहिता में देख पाएँगे। लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अचिन गुप्ता की जजमेंट में यह कहा है कि, कि आप जो भी प्रैक्टिकल रियलिटीज हैं।
उनको जरूर ध्यान में रखें और इस नए लॉ के अंदर, भारतीय न्याय संहिता के अंदर जो भी रिक्वायर्ड चेंजेस है प्रैक्टिकल रियलिटीज को लेके वो जरूर करें, एज इट इज वर्बेटम इस प्रोविजन को ना रखें। तो अब मैं आपके सामने वो पैराग्राफ रखने वाला हूं ACHIN GUPTA की जजमेंट का, जो आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। और जितने भी लोग आज हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा। जी, तो अब बात करते हैं इस जजमेंट के पैराग्राफ्स की जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पैरा नंबर 39 है इस जजमेंट का, जो ये कहता है the aforesaid is nothing but a verbatim reproduction of section 498 capital A of the IPC. The only difference is that the explanation of 498 capital A of IPC is now by way of separate provision, that is section 86 of the Bharatiya Nyaya Sanhita. इसका मतलब कि आपने कुछ नया नहीं किया, खाली उसको एक कॉस्मेटिक बदलाव दिया है। We request the legislature to look into, look into the issue as highlighted above, taking into consideration the pragmatic realities and consider making necessary changes in section 85 and 86 of the Bharatiya Nyaya Sanhita before both the new provisions came into force. इसका मतलब ये हुआ कि 1 जुलाई 2024 से पहले इन दोनों प्रावधानों के अंदर लेजिस्लेचर को जो है अमेंडमेंट करना चाहिए ताकि प्रैक्टिकल रियलिटीज के आधार पे जो है ये सेक्शंस बने, इनका मिसयूज जो है उसको रोका जाए। तो ये जजमेंट आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपको जजमेंट का नाम पता होना चाहिए। इसके साथ साथ जो है जिन जजेस ने इसको पास किया है उन जजेस का नाम भी आपको पता होना चाहिए, that is honourable justice J B Pardiwala and honourable justice Manoj Mishra. इन जज, जजेस का नाम, date of judgment third of May 2024। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। और इसी के साथ साथ आज के वीडियो में हमने जो जजमेंट डिस्कस किया है ये एक लैंडमार्क जजमेंट है, एग्जाम्स में ये पूछा जा सकता है। और जितने भी लोग पहली बार चैनल पे आए वो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नई लैंडमार्क जजमेंट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.